नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का rationalworld में। आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं उपनिषद पे, क्योंकि काफ़ी मेरे सब्सक्राइबर्स जो हैं काफ़ी समय से ये बात दोहराते आ रहे थे कि बहुत सारे लोग उपनिषद की तारीफ़ कर रहे हैं, बता रहे हैं कि उपनिषद में बहुत सारा ज्ञान है, विज्ञान है, उसमें कोई ऐसी बात नहीं है, कोई ऐसी खराबी नहीं है। उसकी तो तारीफ़ देसी विदेशी बहुत सारे मनोवैज्ञानिक, बहुत सारे वैज्ञानिक और बहुत सारे जो है फिलोसफर उसकी चर्चा कर रहे हैं। तो ऐसे में उपनिषद की क्या सच्चाई है उसके बारे में हमें जानकारी मिलनी चाहिए। तो मैंने सोचा कि चलिए उपनिषद का थोड़ी सी उपनिषद की भी हम चर्चा कर लेते हैं, क्या है उपनिषद में। वैसे तो इस पर अमूमन मैंने चार चार वीडियो ऑलरेडी बना रखे हैं। sciencejourney पे आप वीडियो 63, 64, इसके अलावा 153, 154 देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पे भी मैं आप लोगों को कई सारी इससे रिलेटेड सीरीज चलाऊंगा। ये इसका पहला पार्ट है और उपनिषद में जितनी भी बातें हैं वो सारी की सारी आपके सामने आ जाएंगी। बहुत सारे लोगों को इसमें गलतफहमी है। बहुत सारे लोग समझते हैं कि उपनिषद में ज़रूर कुछ न कुछ तो अच्छी बात ज़रूर है, ऐसा लोग समझते हैं, नहीं तो ऐसे थोड़े ही इतना प्रचार होता। बहुत सारे लोग इसको सोचते हैं कि ये बता देंगे कि नहीं ये वेद से अलग है। कुछ लोग बोलते हैं वेदों का एक्सप्लेनेशन है, कुछ लोग बोलते हैं कि जो गीता आई थी वो upanishads से आई थी। बहुत सारी भ्रांतियां लोगों ने फैला रखी है। तो इन सारे चीज़ों पर मैं कवर करते जाऊंगा, जैसे जैसे इसके पार्ट आते जाएंगे, जो जो आपके क्वेश्चंस अराइज होते जाएंगे, सबके उत्तर आपको मैं देते जाऊंगा। फिलहाल आज जो मैंने चूज किया है, मैं इनके उन प्रसंग को दिखाऊंगा जिसमें अश्लीलता, काम वासना, Lust, इस तरह की चीज़ें हैं। और इस उपनिषद को क्यों जो बाबा ढाबा होते हैं, तीन पजामा, इन लोगों का क्यों फेवरेट बना होता है, तो आपको तो पता ही है, राम रहीम हो, आसाराम हो, या फिर इस तरह के जो भी बाबा ढाबे हों, आए दिन कहीं ना कहीं तो पकड़े ज़रूर जाते हैं। अभी कोई बंदा मुझे एक दो वीडियो शेयर कर रहे थे कि कोई प्रशांत करके है जिसको आचार्य लोग बोल रहे हैं, वो बड़ी तारीफ़ किए जा रहा है कि भाई ये उपनिषद से ही ज्ञान है, उपनिषद से ही धर्म है और उपनिषद में ही सब चीज़ है। तो मैंने सोचा कि चलिए देख लेता हूँ उपनिषद और आप लोगों को भी दिखा देता हूँ क्या-क्या चीज़ें हैं। सबसे पहले तो आप इस बात को समझिए कि उपनिषद का मतलब क्या होता है। उपनिषद जो है, उप जोड़ निषद। अब जो अबोध बालक होते हैं, अबोध बालक तो आप समझते होंगे, किशोर बालक भी आप समझते होंगे। तो किशोर बालक जो है उससे भी पहले अबोध, नाम देखिए कितना शानदार रखा गया है, अबोध बालक, मतलब जो बोध नहीं है, मतलब जिसको बुद्धि का विकास नहीं हुआ है, उसको अबोध कहते हैं। तो जो जिनकी बुद्धि का विकास नहीं हुआ है उनको इस तरह की चीज़ें पढ़ाई जा रही हैं और इस तरह की चीज़ों को पढ़ाने की बात कही गई है, उसको कहते हैं उपनिषद। वो भी नज़दीक बैठा के पढ़ाना, और कहाँ पे पढ़ाना? तो जंगल में। जंगल में मंगल करने की इन लोगों की जो आदत है, अबोध बालकों को बगल में बैठा कर, वो आज मैं दिखाने वाला हूँ। तो उससे पहले मैं आप लोगों को कुछ थोड़ी सी बातें बता देता हूँ कि इसमें है क्या चीज़ है। ये डिस्क्लेमर है, डिस्क्लेमर आप देख सकते हैं। अच्छा, इसके बाद जो है इतने उपनिषद होते हैं, हल्की सी इसका मैं एक आप लोगों को बता देता हूँ। एक मुक्तो उपनिषद है, उसमें बताया गया है कि उपनिषद की संख्या 108 है। अब ये मुक्तो उपनिषद ही कुछ काफ़ी बाद का है। ये जो मुस्लिम शासन काल रहा है, अंग्रेजों का शासन काल रहा है, उसमें खूब ढेर सारे जम के उपनिषद लिखे गए हैं। अल्लाह उपनिषद तो आपको पता ही होगा, अल्लाह का उपनिषद लिखा गया है। तो उसी तरह से ये 108 बना दिया गया, ये बातें लिख दी गई मुक्तो उपनिषद में। लेकिन फिर भी बहुत सारे जो जानकार लोग हैं, बहुत सारे लोग हैं, उन लोगों का ये मानना है कि जो पुराने उपनिषद हैं वो 12 हैं। और ये लोग ऐसा मानते हैं कि जो 9वीं सदी का शंकराचार्य था, तब तक ये नौ, नौ में से कम से कम 5-6 तो ज़रूर आ गए थे। वैसे शंकराचार्य को लोग कहते हैं कि ये बारहों आ गए थे, लेकिन चूँकि शंकर जो है वो वेदांती था, और वेदांती उसको कहते हैं जो ये जो उपनिषद दिख रहे हैं ना, इसके शुरू के जो 6 उपनिषद है उसके कॉम्बिनेशन को ही वेदांती कहा जाता है। उसका जो ज्ञाता है उसको वेदांती कहा जाता है। तो वो सारे उपनिषद का ज्ञाता तो नहीं माना गया है शंकर, तो इसीलिए उसके समय तक आप मान के चलिए कि 5-6 उपनिषद आ गए थे। अब इसमें ये जो आपको उपनिषद दिख रहे हैं ना, ईशावास्य, ऐतरेय, छांदोग्य, केन, तैत्तिरीय, कठ, श्वेताश्वर, बृहदारण्यक, प्रश्न, मुंडक, मांडुक्य, कौशिकी उपनिषद, इसमें से जो सबसे खतरनाक है, जिसमें अश्लीलता कूट कूट के भरी है, वो है बृहदारण्यक और छांदोग्य। अच्छा, कौशिकी भी जो है इसको बाद का माना जाता है। तो कुछ लोग क्या करते, बाद का मतलब ये लोग कहते हैं, ये वेदांत में नहीं आता है, बाद के उपनिषद में आता है। तो घर घर में उपनिषद को बेचने की परंपरा शुरू की गई है, और गीता प्रेस को तो आप जानते ही हैं, उसने तो घर घर में सस्ते सस्ते दामों में पहुंचाया है। तो उसने क्या किया है कि इसमें से बृहदारण्यक उपनिषद को निकाल दिया है। वो एक नौ उपनिषदों का कलेक्शन उसने बनाया है और घर घर में बेच रहा है सस्ते सस्ते दामों में। तो उसने बृहदारण्यक निकाल दिया इसमें से, छांदोग्य निकाल दिया और कौशिकी उपनिषद निकाल दिया। बाकी के जो नौ बचे इन बारह में से, उन्हीं का एक कलेक्शन तैयार करके एक पतली सी बुक है, हल्की सी मीडियम सी है, उसको जो है बेच रहा है। अब इसमें से बृहदारण्यक और छांदोग्य बहुत बड़े बड़े उपनिषद हैं, अकेले इन दोनों को मिला दिया जाए तो बाकी के उपनिषद एक तरफ, ये दोनों उपनिषद एक तरफ, इन्हीं दोनों को हटा दिया है उसने, और इन्हीं दोनों में सबसे ज़्यादा गंदगी भरी पड़ी है। तो जो ये आपको नहीं दिखाते हैं, तो rationalworld और sciencejourney इसीलिए जाना जाता है कि वो आपको दिखाता है जो ये आपको नहीं दिखाना चाहते हैं। तो चलिए अब शुरू करते हैं, देखते हैं क्या है। अच्छा, यहाँ पे कुछ लोगों का ये भी कहना है कि वेदों का ये एक्सप्लेनेशन है। कुछ लोग सोचते हैं कि जो वेद थे ना उसमें से कुछ कुछ चैप्टर बोल देंगे, अरे ये यजुर्वेद से लिया गया है, अच्छा ये ऋग्वेद के उस मंडल से लिया गया है, अच्छा ये उस वेद, वेद के उसके चैप्टर से उठा कर लिया गया है, तो उसका उसका ये एक्सप्लेनेशन है, तो इसका मतलब वेद इससे पहले होगा। तो ऐसा कुछ नहीं है। आप ध्यान से देखें तो उपनिषद की बात हो रही है नौवीं सदी में। नौवीं सदी में शंकर को वेदांती कहा जा रहा है, लेकिन वेदों का ज्ञाता नौवीं सदी में कोई नहीं है। वेदों का जो ज्ञाता है वो पहली बार जो उसका भाष्य करता है वो आता है चौदहवीं पंद्रहवीं सदी में। माधवाचार्य है, सायणाचार्य है, महिधर है, उवट है, ये सब आ रहे हैं चौदहवीं पंद्रहवीं सदी में। और उपनिषद जो है ये पहले ही आ जा रहा है। इसको नौवीं सदी में बोल रहे हैं कि इसका जो है भाष्यकर्ता शंकर है, शंकराचार्य है, ये नौवीं सदी में। तो उपनिषद का भी कर देता है, लगे हाथ गीता का भी उसको बता दिया जाता है। तो देखिए ये बात समझिए आप। अब, अब कोई ये कहे कि वेद से उपनिषद बने हैं या उपनिषद बने गए हैं उससे बाद में वेद बनाए गए हैं, ये भी सोच का विषय है। वेद के सबूत ही नहीं है। मतलब शंकर जो है इसका उपनिषद का भाष्य कर रहा है, गीता का भाष्य कर रहा है, वेद, वेद में नीलबटे सन्नाटा है, वेद जानता ही नहीं है वो। वेद आ रहे हैं चौदहवीं पंद्रहवीं सदी में, माधवाचार्य, उवटाचार्य और सायण, महिधर, ये सब आ रहे हैं। तो एक बात आपको यहाँ पे क्लियर हो गई होगी। दूसरी बात कि शंकर भी जो बात कहा जा रहा है कि वेदांती था, ये था, वो था, उसका भी लिखा कुछ नहीं मिला है। उसका भी लिखा वही तेरहवीं चौदहवीं में मध्वाचार्य लिखता है उसके बारे में भी। अब आते हैं मूल, मूल जो हमारा प्रश्न है उस पे आते हैं। ये छांदोग्य उपनिषद का है और अध्याय टू है, इसका थर्टीन आप कह सकते हैं, छंद कह सकते हैं, वन इसका श्लोक कह सकते हैं। इसका अर्थ देखिए, इसमें ये शुरुआत करेगा इस तरह से, ऐसा बताने का यह प्रयास करेगा कि हम जो है सेक्स की बातें कर रहे हैं। अरे भैया तुम सेक्स की बात कर रहे हो, किसी को बता रहे हो, तो फिर ये क्यों कह रहे हो कि ये उपनिषद है? बच्चों को जंगल में बैठा के, अबोध बालक को, छोटे-छोटे बच्चों को तुम जंगल में नजदीक में बैठा के यही सब पढ़ाओगे, सेक्स शिक्षा उसको दे रहे हो। और कौन ये इनकी सेक्स शिक्षा कितनी वैज्ञानिक है आप देखते जाइए, आपको पता चल जाएगा कि ये सेक्स एजुकेशन दे रहे थे या फिर ये कौन सी नौटंकी कर रहे थे। अब यहाँ पे आप देख रहे होंगे इसका आप हिंदी अनुवाद देखें, अर्थात जब पुरुष किसी स्त्री के साथ समागम करना चाहता है तो पहले संकेत करता है, यह हिंकार है, पहले इसकी उपासना करें। उपासना करें मतलब समझते हैं ना, पूजा की बात हो रही है, उसकी उपासना करनी है। मतलब स्त्री के साथ। अच्छा साथियों, यहाँ पे मैं एक डिस्क्लेमर डाल देता हूँ। जो भी कम उम्र के बच्चे हैं, जो 18 इयर्स से कम हैं, 16 इयर्स से कम हैं, लोग यहाँ से वीडियो स्किप कर दीजिए। और ये मैंने टैग में भी टाइटल जो था उसमें भी डाल रखा था, क्योंकि इसमें जो है आप कह सकते हैं कि अश्लील चीज़ें हैं, वो आप स्किप कर सकते हैं। मैं आपको पहले इत्तला दे देता हूँ। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अब ये यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इसमें ये कह रहा है कि पहले इसकी उपासना करें, फिर स्त्री को वस्त्रादि देकर प्रसन्न करना है। तो देखिए, आपको किसी स्त्री के साथ अगर समागम करना है, सेक्स करना है, तो पहले उसका जो है उपासना कीजिए, पूजा कीजिए उसकी, फिर स्त्री को वस्त्रादि देकर प्रसन्न करता है। अब उसको ना आपको प्रसन्न भी करना है, अब आपको वस्त्र वस्त्र देना है, उसको खुश करना है। चाटुकारिता की बात यहाँ बताई जा रही है। फिर बताया जा रहा है अतः प्रसन्न दृष्टि से प्रस्ताव की उपासना करें। अब देखिए, ये प्रस्ताव है, आप प्रस्ताव पारित कर रहे हैं कि भैया हम तुमसे ना सेक्स करना चाहते हैं, तो ये जो प्रस्ताव आपने पारित किया है इसको बड़ा प्रसन्न दृष्टि से इसकी ना उपासना करना है, आपको पूजा करना है इसकी। इसके बाद से है कि स्त्री के साथ जो सहवास किया जाता है उसमें उद्गित की उपासना करें। अब लीजिए भैया, अब जो सेक्स किया जाता है उसमें भी उद्गित की फिर से आपको उपासना करना है, फिर से उसकी पूजा करना है। हर स्त्री के प्रसन्नता पूर्वक सम्मुख होना है, बहुत बढ़िया। प्रत्येक के साथ शयन करना यह प्रतिहार है। अब सुन लीजिए, ये प्रत्येक के साथ, अभी तक तो सब चीज़ ठीक ठाक चल रहा था कि चलो भैया आपने आपको सेक्स करना है, आपने जिसे सेक्स करना है उसको कपड़े भी दे दिए हैं और प्रसन्न दृष्टि से रहना है, सारी बातें तो ठीक थी, लेकिन ये क्या यहाँ पे नौटंकी इन्होंने डाल दिया। कह रहे हैं कि प्रत्येक के साथ, अबे प्रत्येक के साथ क्या होता है? तुम क्या जीव जंतु बना रखे हो क्या इंसान को, हैं कि जो भी स्त्री दिख गई उसी के साथ, हैं? क्या मतलब है? जो रास्ते में दिख गई, कहीं भी दिख गई, उसके साथ तुम्हें ये सारी चीज़ें करनी है, उसको कपड़ा वपड़ा दे दोगे और ये सब चीज़ें करने लगोगे, प्रसन्न करने लगोगे, अटेम्प्ट उसके साथ करने लगोगे। अच्छा, यहाँ पे क्या है, अब यह प्रतिहार है, इस दृष्टि से प्रतिहार की उपासना करें। लीजिए, अब प्रतिहार की भी उपासना करनी है। मैथुन में समय बिताने और संभोग के समाप्त होने की निधन की दृष्टि से उपासना करें। लीजिए भाई साहब, अब आपने मैथुन किया है, समय बिताया है और संभोग समाप्त हो गया तो फिर से निधन की दृष्टि से फिर से उपासना कीजिए आप। अब आप जरा सोचिए, ये तो वो वाली बात हो गई कि मतलब जितना काम नहीं किए उससे ज़्यादा जो है आप कष्ट उठा लिए, जितना के बबुआ नहीं उतना का आपने झुनझुना पकड़ लिया। ये इस, इस तरह के ज्ञान देते थे जंगल में अबोध बालकों को बैठाकर। ये तो कुछ नहीं है, तो बहुत सिंपल सी बातें हैं, आगे अभी देखते जाइए ये अभी क्या कौन कौन से ज्ञान देने वाले हैं। अब देखिए, ये वामदेव साम्य संभोग जो है इसका भी आप देख लीजिए। हम्म, ये भी छांदोग्य उपनिषद का ही है, ये टू है, वो वन था ना, ये टू मंत्र है। इसमें क्या कहता है, अर्थात जो साधक इस वामदेव शाम को इस प्रकार संभोग में सन्निविष्ट जानकर इसकी उपासना करता है, उसको कभी स्त्री का वियोग नहीं होता। सुन लिया आपने? अब मतलब आप ये उपासना ही जो बार बार करा रहे थे ना, अब ये जो उपासना आप करोगे तो आपको कभी स्त्री का वियोग नहीं होगा। अब ये बात जो है राम तो समझ नहीं पाया था, वियोग हो गया तुरंत ही उसको, सीता का वियोग हो गया। अब ये बात जो है लक्ष्मण भी नहीं समझ पाया था, पता नहीं कौन से गुरुकुल में पढ़ाई किए थे दोनों के दोनों, ये बात ही नहीं समझ पाए। लगता है कि जब शादी हुई दोनों की तो दोनों ने ये वस्त्र वस्त्र नहीं दिए थे अपनी पत्नियों को, और दोनों ने ये जो उपनिषद हमारा छांदोग्य उपनिषद हमारे बता रहे हैं, ऋषि मुनि जो बता रहे हैं, इसका पालन वो दोनों नहीं किए थे, इसलिए तुरंत ही वियोग हो गया। ये तो साफ साफ लिख रहे हैं कि अगर दोनों ने ऐसा सन्निविष्ट जानकर उपासना करते किए होते हैं तब उनको कभी स्त्री का वियोग ही नहीं होता। बड़ी वो है भाई, ये तो हमारे जिसको लोग भगवान मानते हैं, ईश्वर मानते हैं, वो बताओ वो लोग खुद ही इसका पालन नहीं कर रहे हैं। अच्छा आगे आप देखिए, जब भी वह संभोग करता है उससे बच्चा उत्पन्न होता है और वो पूरी आयु प्राप्त कर करना है। लो जी, ये तो बिल्कुल सही बात हो गई जी। तभी जो भगवान राम थे उनको तेरह साल तक तो बच्चा ही नहीं पैदा हुआ, चौदह साल का तो वनवास था ही, तेरह साल तक तो बच्चा ही नहीं पैदा हुआ। अब स्त्री स्त्री भी वियोग हो गया। अच्छा, ये वही उपासना किए होते हैं तो बच्चा भी उत्पन्न हो जाता। उसकी संतति और कृति की वृद्धि होती है। अच्छा, ये बात तो सही है कि वृद्धि होनी चाहिए थी, लेकिन वृद्धि नहीं हुई क्योंकि पालन ही नहीं किया। उसे किसी भी स्त्री को नहीं छोड़, अल्लाह, ये क्या हो गया भाई साहब। ये लिख रहा है उसे किसी भी स्त्री को नहीं छोड़ना चाहिए, अर्थात सबसे संभोग करना चाहिए, यह उसके लिए नियम है। जा, अब ये क्या होगा? मैं तो सोच रहा था कि भाई उपनिषद तो बड़ी अच्छी बातें कुछ बता रहा है, और ये तो बोल रहा है कि उसे किसी भी स्त्री को नहीं छोड़ना चाहिए। तो ये तो खुद ही राम ही जो है ये किसी की बात नहीं मान रहे, उपनिषद की बात नहीं मान रहे हैं भाई साहब। अब ये तो अब अब तो ये तो पूरी कहानी मुझे लग रहा है राम रहीम जरूर या फिर आसाराम जो है उनमें भी तो राम राम आ ही रहा है, ये दोनों पक्का ये काम किए हैं कि उन्होंने किसी भी स्त्री को नहीं छोड़ा है, अर्थात सबसे संभोग करना चाहिए। इन लोगों ने उपनिषद पक्का वाला पढ़ा है। अब आचार्य प्रशांत अगर इस तरह की बातें प्रचार कर रहे हैं तो भैया आचार्य प्रशांत की भी फिर जांच करनी पड़ेगी, इनका क्या चक्कर है, ये क्यों इनको बड़ा उपनिषद अच्छा लग रहा है।
अच्छा चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए ये सब मैं नहीं लिखा हूँ या मैं अपने तरफ से बोल ही नहीं रहा हूँ, ये सब एक्सपर्ट लोग हैं, जो बड़े-बड़े धुरंधर लोग हैं, जो इसका अनुवाद करते हैं, जिनको संस्कृत के प्रकांड विद्वान हैं, जिन लोगों ने डिग्रियां ली हुई हैं, जिन लोगों ने पीएचडी की हुई है, संस्कृत में पीएचडी की हुई है, कई कई यूनिवर्सिटी से की है, टॉप यूनिवर्सिटी से की है, उन लोगों का ये अनुवाद है। हम हम तो बोल नहीं रहे हैं, हम तो आपको सिर्फ दिखा रहे हैं। अब बताइए कि ये सब चीज़ें जो है, अगर आचार्य प्रशांत इस तरह की चीज़ें प्रचारित कर रहा है कि किसी भी स्त्री को नहीं छोड़ना चाहिए, उसके साथ संभोग करना चाहिए, ये बातें उसे बड़ा अच्छी लग रही है, इसलिए वो upanishad की तारीफ कर रहा है, तो ये तो बड़ा सोचने वाली बात है। चलिए आगे अब देखते हैं, थोड़ा सा और देख लेते हैं। अंतिम वाक्य पर आठवीं शताब्दी में हुए आदि शंकराचार्य ने भास करते हुए लिखा है। अब देखिए ये जो अंतिम वाक्य था ना, ये ये वाला कि किसी भी स्त्री को नहीं छोड़ना चाहिए अर्थात सबसे संभोग करना चाहिए, तो इस पे जो है जो शंकराचार्य जो है, जो मैंने बताया ना कि जो वेदांती उसको कहते हैं सब, उसने इसका भाष्य पर क्या लिखा है, मतलब उसने तो नहीं लिखा है, मध्वाचार्य ही लिखा है, लेकिन उसके नाम पर लिखा गया है। तो देखिए वो क्या लिखा है इसके नाम पर, समागम चाहने वाली जो स्त्री सैया पर आ जाए, मतलब अब उसको शर्म लग रहा है ये कहने में कि भाई साहब यहाँ इसका तो मतलब ये हो गया है कि सबसे, तो सबकी जगह अब उसने क्या लिख दिया, चाहने वाली जोड़ दिया। शर्म आती है तो ये ऐसे ही करते हैं, अपने मन से ही मतलब अर्थ ही बदल देते हैं, तो उसने अर्थ बदल दिया। क्या लिख रहा है कि समागम चाहने वाली, जबकि आप यहाँ देखिए इसका सीधा सा अर्थ था उसे किसी भी स्त्री को नहीं छोड़ना चाहिए, सबसे संभोग करना चाहिए। अब बदल के शंकराचार्य के भाष्य में क्या कर दिया इन लोगों ने कि समागम चाहने वाली, अब स्त्री की इच्छा पकड़ा दिया इन लोगों ने। तो ये लोग भाष्य में भी अपने मन से फिर बदल कर देते हैं ताकि दूसरों को जब डिबेट हो ना तो पोल तो खोल देगा वो कि भैया तुम तो बोल रहे हो कि सबसे संभोग कर लेना चाहिए, ये क्या नौटंकी है तुम्हारी। तो कहीं नहीं नहीं वहाँ ना ये लिखा हुआ है कि जो इच्छा से आए। अब तो सवाल ये आता है कि भैया मान लो कि तुम्हारी शादी हुई है, तुम साधु महात्मा हो, संत हो, नहीं भी शादी हुई है लेकिन तुम साधु महात्मा संत हो, तुम्हारे आश्रम में इतनी सारी औरतें रहती हैं, इतनी सारी औरतें आती हैं, जो आएगी उसी के साथ संभोग कर लोगे, हैं? देवदासियाँ इसी तरह से तुम लोगों ने उनकी हालत खराब कर रखी थी, उनसे बच्चे पैदा करवा देते थे, बोलते थे कि देव का पुत्र है, हैं? कई कई का तुम लोगों ने हत्या करवा दी, कई के तो लाश जो है तुम्हारे आश्रमों के नीचे मिले हैं, हैं? जमीन खोदने पर मिले हैं, कई भाग गई, तब जाके उन्होंने वो किया, पकड़े गए, तुम लोग ही चोरियां पकड़ी गई। तो ये है कि भाष्य में अब क्या लिख रहा है कि सैया पर आई हुई, मतलब समागम चाहने वाली जो स्त्री सैया पर है, मतलब अभी भी भाष्य बदलने के बाद भी अगर कोई इनके सैया पर चली जाए तो ऐसी किसी भी स्त्री का त्याग ना करे। ये बोल रहा है शंकराचार्य। ये कौन शंकराचार्य था जो बत्तीस साल की उम्र में मर गया? ये वो शंकराचार्य था जो जीवन भर शादी नहीं किया था। वो बोल रहा है कि सैया पर अगर आ जाए तो किसी को नहीं छोड़ना चाहिए। अब यहीं से आप समझ जाइए कि इन लोगों का जो धर्म ग्रंथ है, इनके सैया छोड़ दीजिए, इनके आश्रम में अगर कोई आ जाए तो ये किसी औरत को ना छोड़ेंगे। ये ये उपनिषद बोल रहा है, मतलब हम तो बोल नहीं रहे हैं, ये इनका उपनिषद बोल रहा है, ये इनके भाष्यकर्ता लोग बोल रहे हैं। अब इससे ये इसीलिए ये लोग उपनिषद की इतनी तारीफ करते हैं कि लोग तभी तो आएंगे, हम बोलेंगे उपनिषद में ये बात लिखी है भाई साहब, और जो मन करे वो कर लेंगे हम। अच्छा, यहाँ पे जो है टिप्पणी किए हैं, ये बड़ी अच्छी एक पुस्तक लिखा है डॉक्टर सुरेंद्र अज्ञात ने। उन्होंने क्या किया ना कि जितने उपनिषद हैं जिसको ये लोग कहते हैं, उस पर एक उपनिषद नाम से ही कि कितना सार्थक है आज इनका ज्ञान, उसके नाम से डॉक्टर सुरेंद्र कुमार शर्मा अज्ञात पूरी एक खूब मोटी किताब लिख दिए हैं। तो वो जब आप पढ़ेंगे ना, उसमें आपको सारी ये सारी डेटा मिल जाएगी। टिप्पणी भी किए हैं, देखिए क्या लिखते हैं। ध्यान रहे इसमें संध्या सैया पर आई हुई अपनी तरफ से जोड़ा गया है, ठीक है ना, अपनी तरफ से इन्होंने जोड़ के लिखा है, उन्हें है ही नहीं कि सैया पर आई हुई। मूल में कोई शब्द इसका संकेत नहीं करता, मतलब संस्कृत में ये शब्द नहीं है, खुद से ही लोग लिखे हैं। समागम चाहने वाली विशेषण भी अपनी ओर से जोड़ा गया है, समझे, ये भी अपनी तरफ से जोड़ा गया है। एक्चुअल में क्या है कि हर स्त्री से संभोग करना है, ये बात इसमें लिखी हुई है। चलिए अब कुछ और भी देख लीजिए, छांदोग्य उपनिषद भी देख लीजिए, उसका अध्याय फिफ्थ देख लीजिए, उसका जो है एट सर्ग का जो है श्लोक वन देख लीजिए। तो ये लोग कहते हैं ना, आप लोगों ने एक बात सुनी होगी, ये लोग कहेंगे ना कि उपनिषद जो है, उपनिषद से बुद्ध ने ज्ञान लिया था, ऋषि मुनि होते हैं, और बुद्ध के समय में ना उपनिषदों का ज्ञान आ गया था। तो जब बुद्ध गए थे ना जंगल में तो उपनिषदों से ज्ञान लिए थे। एक बंदा तो एनसीईआरटी की किताब दिखा रहा था कि देखिए ना सर, इसमें लिखा हुआ है कि बुद्ध के समय में ना उपनिषद बन आने शुरू हो गए थे। अब बताइए आपकी बात माने या कि एनसीईआरटी की बात माने? मैंने कहा भैया मेरी बात मत मान, एक काम कर एनसीईआरटी पर आरटीआई डाल दो, पूछ लो कि भैया तुमको सबूत मिले हैं बुद्ध के समय में एक भी उपनिषद का, या उसमें जो स्वर व्यंजन प्रयोग किए गए हैं उसका कहीं कोई अभिलेखीय प्रमाण मिला है, कोई आर्कियोलॉजिकल एविडेंस मिला है? मुंह सिल गया, है ही नहीं।
अरे भाई साहब, जो व्यक्ति घर से चला गया हो, जो बेचारा जो है एक बैचलर बन के बाहर रह रहा हो, वो ये सब गंदी संदी बातें सुनेगा वहां पे तुम्हारे मुंह से? ये सबसे ज्ञान लेके वो अपनी वो चलाएगा, अपना खोजेगा, हैं? ऐसी मूर्खता भरी बातें करते हैं सब ये। अरे ये सब के सब जो है ना ढपोरे तब पैदा हुए हैं जब महायानी जो शाखा इनकी आनी शुरू हुई बौद्ध मार्ग की दूसरी तीसरी सदी में, जब वो अपनी चीजें लिखने लगे, उनसे कॉपी करके ये सब आठवीं नौवीं सदी में ये सब लिखे हैं। पूरा उपनिषद ही चोरी का माल है। महायान शाखा की जो बातें आ रही थी, जो एक्चुअल बुद्धिज्म से थोड़ी सी डिफरेंट हो रही थी, उनमें से चोरी कर करके ये उपनिषद जन्म लिया है। पूरे डिटेल में इस एक्चुअल में भारत के इतिहासकारों की सबसे बड़ी व्यथा ये रही है कि इन लोगों ने बाय डिफॉल्ट ही वेद उपनिषद को प्राचीन मानते रहे हैं। ये सबसे बड़ी बेवकूफ़ी रही है। अब उससे भी बड़ा बेवकूफ़ वो हुआ जो बाद में जन्म लिया, अब पहले वाले का रेफरेंस लेके वैसे ही मान के बाकी का इतिहास आगे लिखते रहा। जबकि आप ध्यान से देखेंगे तो महायान का जब आप किताब पढ़ना शुरू करेंगे तब आपको पता चलेगा कि उसके एविडेंस तो ईसा के समय के दूसरी तीसरी सदी के मिल रहे हैं। अब वही चीज जो है इन लोगों का जब शंकराचार्य आता है तब से मिलना शुरू होता है, मध्वाचार्य बारहवीं सदी से मिलना शुरू होता है, बौद्धों के मिल रहे हैं दूसरी सदी में, इनका मिल रहा है नौवीं दसवीं सदी के बाद। पहले किसका माना जाए? तो ये इतने ढपोरे हैं कि ऐसे ही इमेजिन करके कि नहीं नहीं जी बुद्ध के समय में होगा, बुद्ध भी कहीं से ज्ञान लिए होंगे ना, इसी में से लिए होंगे, ऐसे ही आंख मूंद के प्रचार कर दिए। और बहुत सारे हमारे अपने लोग हैं उनकी बातों में बिलीव कर लिए। एक बार किसी ने पूछा नहीं किसी इतिहासकार से कि अबे तुम्हें एक भी उपनिषद का कोई श्लोक व्लोक मिला है क्या तुमको? महायान शाखा से पहले तुम लोगों को कुछ भी मिला है क्या इन सब का, उपनिषद का, वेदांत वेदांत का कुछ मिला है क्या तुम लोगों को? जब नहीं मिला है तो पुराना कौन माना जाए? हैं? वेदांती है शंकराचार्य नौवीं सदी का और मान लिए कि बुद्ध के पहले का, ऐसे ऐसे धुरंधर खिलाड़ी लोग हैं। तो अब देखिए इसमें क्या लिखता है ये, देखिए इसमें विसर्ग प्रयोग किया है ना, ये सब ईसा से पहले विसर्ग भी नहीं मिले हैं। ये सब बताइए, जब विसर्ग मिले ही नहीं है ईसा से पहले, तो यहाँ पे ये ये सब श्लोक बुद्ध से पहले पहुंच गए हैं। अब ये देखिए इसका अनुवाद लिखता है, गौतम स्त्री जाति अग्नि है। क्या कह रहा है? स्त्री जाति अग्नि है, उसका गुप्तांग ही ईंधन है। सुनिए आप क्या कह रहा है, उसका गुप्तांग ही ईंधन है, काम क्रीड़ा के लिए बोलना ही धुआं है। समझ रहे हैं? अब काम क्रीड़ा की बात कर रहे हो तो भैया वो धुआं निकल रहा है, धुआं है वो। उसकी योनि ही ज्वाला है। लो भाई साहब, अब उसकी योनि जो है उसको ज्वाला बता दी है। उसमें पुरुष की जननेंद्रिय का प्रवेश ही अंगारे हैं। अब बताइए, अब योनि ज्वाला है, उसमें पुरुष की जननेंद्रिय प्रवेश कर रही है, तब वो अंगारा हो गया।
और आनंद की प्राप्ति ही चिंगारिया है। अब उसके बाद से जो अब समझिए आप क्या है, उसके बाद से अब जो आनंद की प्राप्ति हो रही है तो वो चिंगारियां हैं। ये हमारे ज्ञान दे रहे हैं उपनिषद अबोध बालकों को ऋषि मुनि बैठ के जंगल में उपनिषद, यानी अबोध बालकों को नजदीक बैठा के जंगल में उपनिषद पढ़ाना। जंगल में ये मंगल कर रहे हैं ये सब बच्चों को पढ़ा के। ये है आपका उपनिषद। ये ये सब लिखने वाली बातें होती हैं, ये सब ज्ञान है ये नहीं? लग रहा है कि जैसे कुछ गंवार जो ठेलुआ छाप जो होते हैं, जिनको लोग उसे कहते हैं कि ये बिगड़ा हुआ बिगड़ैल बंदा है, उस तरह की ये गंवार छाप बातें कर रहे हैं। ये बता रहे हैं कि बड़ा ज्ञान है जी, देश विदेश के विदेशी भी तारीफ करे। अबे वो तारीफ नहीं कर रहा तुम्हारी, ले रहा है वो। चले हैं उपनिषद की वो बताने, फालतू ये सब गंदी संदी बातें लिख के। आगे देखिए ये अब बृहदारण्यक उपनिषद का, इसका जो है सिक्स टू और थर्टीन, इसमें देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है। गौतम, स्त्री अग्नि है, उसका गुप्तांग ईंधन है, गुप्तांग पर उगे बाल धुआं है। लो भाई साहब, इन्होंने एक और शब्द लेके आ गए। अब गुप्तांग पे जो उगे हुए बाल हैं वो धुआं है, योनि ज्वाला है, और लिंग प्रवेश अंगार है, और कामानंद ही चिंगारिया है। तो जो बात उसमें छांदोग्य में लिखा था वही बात इन्होंने बृहदारण्यक में भी लिख दी। कुल मिला के ये लोग घिनौना खेल खेल रहे हैं और बता रहे हैं कि भैया ये तो बड़े, इसमें ज्ञान ही ज्ञान है, विज्ञान ही विज्ञान है, और सारा ज्ञान ही इसी में है। इस तरह की अश्लील गंदी बातें करके। अब सबसे खास बात है कि जो घरों में मिलेगा उपनिषद ना, उसमें ये दोनों के दोनों उपनिषद गायब कर दिए हैं, बृहदारण्यक भी और छांदोग्य भी, कि पोल पट्टी ना खुल जाए। अब ये, अब इसमें क्या करते हैं कि जो ब्रह्मानंद है उसकी उपमा कामानंद से देते हुए उपनिषद कहते हैं, ये बृहदारण्यक उपनिषद का है। जैसे पुरुष स्त्री प्रिय स्त्री के आलिंगन में अंदर और बाहर का सब कुछ भूल जाता है, वैसे ही आत्मज्ञान होने पर व्यक्ति सब कुछ भूल जाता है। अब सोचने वाली बात यह है कि जंगल में बैठा हुआ ये ब्रह्मचारी बन के ही ऋषि तो बोलते हैं कि बड़े ब्रह्मचारी होते थे भाई साहब, ये लोग ध्यान साधना में रहते थे, ये लोग किसी स्त्री को देखते तक नहीं थे, बिल्कुल ध्यान साधना ब्रह्मचारी की बात करते हैं। और जो ब्रह्मचारी बैठा हुआ है जंगल में, वो बच्चों को पढ़ा रहा है, छोटे-छोटे बच्चों को गुरुकुल में जाते हैं अगर बच्चे पढ़ने के लिए, वैसे तो सब काल्पनिक चीज़ें हैं, लेकिन मान लीजिए कि कोई बच्चा गया पढ़ने, उसको अगर बताना होगा कि आत्मज्ञान क्या होता है तो ये इस तरह से बताएगा कि जैसे पुरुष प्रिय स्त्री के आलिंगन में अंदर और बाहर का सब कुछ भूल जाता है, वैसे ही बेटा तुमको आत्मज्ञान की प्राप्ति होगी ना तो तुम भी हर चीज भूल जाओगे। ये उदाहरण होता है, ऐसे उदाहरण दिया जाता है। क्लास में टीचर, जरा सोचिए, आप बच्चों को अपने स्कूल भेजते हैं, वहाँ पे कोई बैठा हुआ हो उपनिषद का पंडा उंडा बैठा हुआ हो, हैं, अब उपनिषद उपनिषद करे, इसी तरह का उदाहरण देने लगे। अब बच्चा बच्ची आके घर में बताए कि हमारे जो टीचर साहब तो इस तरह का उदाहरण दे रहे थे, आपको कैसा लगेगा? तो ये गुरुकुल में यही सब पढ़ाई होती थी, बच्चों को ऐसे उदाहरण देते थे अबोध बालकों को ये उपनिषद पढ़ा के, हैं? इतनी अश्लीलता धूर्तता भरी बातें लिखी हुई है। अच्छा मान लीजिए कि अब कोई कहेगा कि नहीं नहीं जी ये बच्चों के लिए नहीं है। अरे तो जब बच्चों के लिए नहीं है तो किसके लिए? तो बूढ़ों के लिए है। तुम बूढ़े अगर जंगल में बैठे हुए हो तो तुम अपने मंगल के लिए बूढ़े बूढ़े ये सब बात कर रहे हैं। अब तुम्हारा कुछ काम बचा नहीं है, तुम कुछ कर भी नहीं पाओगे, तो यही सब बात ठरकियों की तरफ बात कर रहे थे क्या वहां पे? हैं? फिर उपनिषद का ज्ञान किसको दे रहे थे? बोलते हैं कि भाई कृष्ण जो है उपनिषद का ज्ञाता था, इतना उपनिषद का ज्ञाता था कि गीता रच दिया। हैं? उपनिषद का ज्ञाता था कृष्ण, यही सब का ज्ञाता था। हैं? आगे देखिए, चल देखते जाइए अभी। अब क्या होता है ना कि इसका जो शंकर भाष्य जो है इसी पे, चूंकि वेदांती कहा गया है तो उपनिषदों का भाष्य उसके नाम पे आया हुआ है। तो देखिए भाष्यकार अब क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि अर्थात जिस प्रकार पुरुष संसार में प्रिय और इष्ट स्त्री से भली भांति आलिंगित हुआ और कामना करने वाली के साथ स्वयं भी कामुक होकर अपने से बाहर का सब कुछ भूल जाता है, उसी प्रकार परम ज्योति से भली भांति लिपटा हुआ वह सब कुछ भूल जाता है। न उसे किसी बाहरी वस्तु का ज्ञान रहता है न आंतरिक वस्तु का। तो ये वही चीज है जो आपने अभी तक देखा, उसको इन लोगों ने भाष्य करके शंकर भाष्य के माध्यम से इस तरह से दिखाने का प्रयास किया है। तो इस पर जो है टिप्पणी भी पढ़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि टिप्पणियों से पता चलता है कि वास्तव में जो लोग एक्सपर्ट हैं वो क्या कहना चाहते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये क्या लिख रहे हैं कि इस तरह से स्थल, इस तरह के स्थल उनके लेखकों के मनोरोगी होने के परिचायक हैं। देखिए ये भी बोल रहे हैं डॉक्टर सुरेंद्र अज्ञात जो हैं, ये बोल रहे हैं कि इनके मनोरोगी होने का परिचायक है जिन्हें काम के उपकरण ही दृष्टिगोचर होते हैं। जंगल में बैठा है ब्रह्मचारी बन गया, हर चीज में उसको काम ही वासना दिख रही है, वही उसकी दृष्टि में बसा हुआ है।
अब सोचिए ऐसे ऋषि मुनियों के पास कोई जाता होगा अपनी बीवियों को लेकर भी आश्रम में पहुँच जाते हैं। मैं देखा हूँ कि बहुत सारे लोग हैं, बीवी बाल बीवी बच्चे बेटियों को लेकर पहुँच जाते हैं आश्रम में बाबा से आशीर्वाद दिलाने। अब जो बाबा ढाबा तीन पजामा उपनिषद की तारीफ करता है, वो तो यही दिन रात बैठ के वो देखता होगा। वो आपकी बीबी को, आपकी बच्ची को इसी नज़र से देखता होगा, उसके तो मन के अंदर ही यही सब घुसा होगा काम वासना, जो इस तरह की चीज़ों की तारीफ कर रहा है। तो ये आपको समझना होगा इस बात को, बहुत गहरी बात है ये, आप हल्के में नहीं ले सकते इन बातों को। यहाँ पे इसके टिप्पणीकार भी ये बात लिख रहे हैं कि इस तरह के स्थल उनके लेखकों के मनोरोगी होने का परिचायक है, जिनके काम के उपकरण ही दृष्टिगोचर होते हैं। उनका वर्णन करते हुए ये बेहाई की सीमा तक चले गए हैं। सुना आपने? इसमें से ये ग्रंथ आध्यात्मिक पुस्तकों की जगह काम ग्रंथ बन गए हैं। सुना आपने? ये आध्यात्मिक पुस्तक नहीं है, ये सब काम ग्रंथ बन गए हैं। शायद इसीलिए जंगलों में अबोध लड़कों को बिल्कुल पास बैठाकर उपपलस निषद इन ग्रंथों को पढ़ाया जाता था। देखा आपने क्या लिखा है? अबोध बालकों को, अबोध मतलब जो छोटे-छोटे बालक होते हैं उनको ये सब पढ़ाते थे, हैं, बचपन में। कितनी घृणित बातें हैं ये सब। आप बच्चों को पढ़वाइएगा, हैं? कोई कह सकता है कि उपनिषद लड़कों व युवाओं को नहीं वृद्धों को पढ़ाए जाते थे। उन लोगों को पढ़ाए जाते थे जो गृहस्थ आश्रम का त्याग करके वानप्रस्थ व संन्यास आश्रम में पदार्पण करते थे। यह बात सही नहीं, क्योंकि जिस तरह की कामशास्त्रीय बातें उनमें कही गई है वे वृद्धों के लिए तो एकदम निरर्थक है। वे उन बातों को न जीवन में चरितार्थ कर सकते थे और न उनमें उनकी रुचि ही हो सकती थी, अतः उनकी उपयोगिता वृद्धों के लिए नगण्य थी। अब सही बात है कि भैया ये वृद्ध के लिए तो है नहीं इस तरह की बातें। अब बच्चे को आप पढ़ा रहे हो तो समझिए वो बच्चे को पढ़ा रहे हो, बिगाड़ रहे हो, कर क्या रहे हो। अब बृहदारण्यक उपनिषद का कुछ और बात देख लीजिए। ये लोग कहते हैं ना कि भाई हमारे यहाँ तो बहुपत्नी विवाह नहीं है। अब देखिए आपको बहुपत्नी जो है उसका भी उद्घोष यहाँ पे मिल जाएगा। ये बृहदारण्यक उपनिषद है, इसमें देखिए इसका जो सिक्स्थ चैप्टर है उसका फोर्थ सर्ग आप देख सकते हैं, उसका अध्याय, ये श्लोक टू देख सकते हैं, उसमें लिखा है, सुप्रसिद्ध प्रजापति ने विचार किया कि मैं इस वीर्य की स्थापना के लिए किसी योग प्रतिष्ठा का निर्माण करूं। मतलब सुन लीजिए, इस बात को समझिए थोड़ा सा। सुप्रसिद्ध प्रजापति, प्रजापति जो है जिसको ये लोग कहते हैं ये प्रजापति है, ब्रह्मा है, वो जो सोच रहा है कि मैं इस वीर्य की स्थापना, मतलब उसका जो वीर्य है वो सोच रहा है कि अब इसकी स्थापना कहीं करेगा, मतलब आप समझ रहे हैं, वो अपने वीर्य को कहीं किसी के साथ सेक्स करना चाहता है, उसको कहाँ रखना चाहता है, मतलब किसी स्त्री की योनि में डालना चाहता है, इसकी बात हो रही है। तो अब सोच रहा है कि उसके लिए वो किसी की निर्माण करने की सोच रहा है कि अब उसके लिए योग्य आधार भूमि प्रतिष्ठा, यानी अब स्त्री का ये निर्माण करेगा। तो देखिए उसका निर्माण करूँ, अतः उन्होंने स्त्री की सृष्टि की, ये सोच के उसने स्त्री की सृष्टि की। उसकी सृष्टि करके उन्होंने उसके अधोभाग की उपासना की, यानी मैथुन कर्म का विधान किया, अधोभाग की उपासना की। समझ रहे हैं बात को? अतः स्त्री के अधोभाग मतलब नीचे के हिस्से की उपासना सेवन करें, उपासना करें मतलब सेवन करें, ठीक है ना। सेवन मतलब समझ रहे हैं ना, खाना पीना जो होता है, मतलब यहाँ खाने पीने की बात नहीं हो रही है, यहाँ पे उसके हिसाब से उसको यूज करने की बात हो रही है। प्रजापति ने इस उत्कृष्ट गतिशील प्रस्तर खंड सदृश शिश्नेन्द्रिय को, देखिए प्रस्तर खंड हो रहा है, प्रस्तर खंड मतलब आप समझते हैं, प्रस्तर खंड मतलब जो सॉलिड हो, सदृश शिश्नेन्द्रिय मतलब पेनिस को उत्पन्न करके उसे स्त्री की योनि की ओर प्रेरित किया, ठीक है ना। अब बेचारा जो है उसको शिश्नेन्द्रिय पेनिस भी बनाता है और वेजाइना फीमेल का इस योनि बनाता है और उसकी तरफ उसको प्रेरित करता है, उससे उस स्त्री का संसर्ग किया। अब फिर उस, उस अपने योनि से जो है जिस स्त्री को बनाया उसके साथ इसने संसर्ग किया, मतलब उसके साथ संभोग किया, प्रजापति ने किया। आप समझ जाइए किसकी बात चल रही है, किसने अपनी बेटी खुद बना लिया और उसको पत्नी बना लिया, उसके साथ संभोग भी कर लिया। ये बृहदारण्यक उपनिषद में बात आ रही है, सानुवाद शंकर भाष्य सहित पेज संख्या 1336 में है, गीता प्रेस गोरखपुर से ये बात छपी हुई है। चलिए जी, अब जो है इस पर बहुत सारे टिप्पणीकार भी हुए हैं, बहुत सारे लोगों ने इस पर टिप्पणी की है, जिसमें से पंडित अखिलन, अखिलानंद शर्मा जो हैं, जो पहले आर्य समाजी विद्वान हुआ करते थे, फिर बाद में अब सनातनी बन गए। आर्य समाजी तो आप समझते ही होंगे, दयानंद सरस्वती के चेले चपाटे जो लोग क्या करते थे कि भारत के जितनी ट्रेडिशनल हैं सबको गाली देंगे, बुद्ध को गाली देंगे, जैन को गाली देंगे, गोस्वामी को गाली देंगे, कबीर को गाली देंगे, रैदास को गाली देंगे, गुरु नानक को गाली देंगे, सबको गाली देंगे, मुस्लिम को गाली देंगे, ईसाइयों को गाली देंगे, दुनिया के हर मत पंथ को गाली देंगे, कहेंगे कौन सत्य है तो वेद सत्य है। ये होते हैं आर्य समाजी। इन लोगों ने भारतीयों को एक चीज सिखाया है कि पूरी दुनिया का, पूरे पड़ोसी की दिन रात तुम उसी में झांको, अपनी खूब तारीफ करो। ये आर्य समाजी का काला चिट्ठा है।
ये कभी ये नहीं कहते हैं कि भैया अपनी गंदगी सुधारो, पर सबको गाली दो, धर के गाली दो, खूब धर धर के गाली दिया है। सत्यार्थ प्रकाश जब आप पढ़ेंगे तो सबको गाली दिया है इसने, किसी को नहीं छोड़ा है। लेकिन वेद की तारीफ पे तारीफ किए जा रहा है, मनु और मनुस्मृति की तारीफ पे तारीफ किए जा रहा है। अबे कभी मनुस्मृति और वेद को भी गाली दे के देख लेते जैसे बाकियों को दिए, तब हम मान लेते कि सही हो। अपनी मतलब अपना कुत्ता कुत्ता और दूसरे का कुत्ता जो है वो नहीं, अपना कुत्ता टॉमी और दूसरे का कुत्ता कुत्ता, ये इनकी हाल होता है। तो ये अखिलानंद जो शर्मा हैं, ये पहले आर्य समाजी विद्वान थे, अब फिर जो है उसको छोड़ के सनातन धर्म में शस्त्रार्थ करने लगे थे। और अपनी पुस्तक वेद वेदत्रयी समालोचन में इसका अर्थ संदर्भ करते हुए लिखे हैं, प्रजापति ने मन में यह संकल्प किया कि मनुष्य वंश को बढ़ाना चाहिए। यह सोचकर स्त्री को पैदा किया और उसको अपने अधोभाग में स्थित किया, इसीलिए रति समय में उसको अधोभाग में रखते हैं। ये ये लिख रहे हैं खुद से, जो अ, कि ब्रह्मा जो है, ब्रह्मा की बात, प्रजापति की बात हो रही है, वो इस तरह की बातें कर रहे हैं, उसका थोड़ा बदल दिए हैं ये। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि इसमें से कोई महान रहस्योद्घाटन नहीं किया गया है, बल्कि आधी अधूरी बात की गई है। यदि स्त्री के अधोभाग का सेवन करना चाहिए तो क्या पुरुष भी अपने अधोभाग का उपयोग नहीं करता? फिर स्त्री को नीचा दिखाने की क्या औचित्य है? बिल्कुल सही जायज प्रश्न यहाँ पे टिप्पणी के रूप में किया गया है। अच्छा, इसके बाद से अब ये देखिए बृहदारण्यक उपनिषद का, इसका जो चैप्टर सिक्स है, इसमें भी ये बातें आई हैं। इसमें क्या कह रहा है कि स्त्री की उपस्थेंद्रिय मतलब योनि वेदी है। वेदी आप समझ रहे हैं ना, जिस वेदी में ये लोग अपने वेद का उच्चारण कर करके हवन कुंड करते रहते हैं, कई लोग वेदी लगा के उस पर बलि देते हैं। तो जो स्त्री का उपस्थेंद्रिय है मतलब जो योनि है, उसको ये वेदी मानते हैं कि भैया यहीं पे सारा काम होना है, उसको वेदी बोल रहा है ये। अब क्या बोल रहा है, वहाँ के रोए कूसा है, मतलब वहाँ पे जो रोआ होता है, रोआ मतलब आप बाल समझ सकते हैं, उसको बोल रहा है कि ये कूशा है। कूसा मतलब समझ रहे हो ना कि जो अगल बगल ये लोग वेदी के अगल बगल बिछा के यज्ञ हवन करते हैं, उससे तुलना कर रहा है। मतलब देखिए इस बंदे की, इन लोगों की, ऋषियों की, मुनियों की, जिसने भी लिखा है इसको, इनकी धूर्तता देखिए। इनको यज्ञ हवन की भी बात करनी है तो स्त्री के जो योनि से कर रहे हैं तुलना, है कि ये भैया ये वेदी है, इसके बगल बगल का जो बाल है ये कुशा है। फिर आगे लिखता है कि मध्य भाग में प्रज्वलित अग्नि है। अब, अब भाई वेदी है तो वेदी के बीच में तो आग जलाते हैं, तो लिख रहा है कि योनि के मध्य भाग प्रज्वलित अग्नि है। देख ले आप धूर्तता, ऐसे लग रहा है कि जैसे दिन रात ये जो है टुन्नी होके टुन्न रहते हैं, दिन रात यही सोचते रहते थे सब, हैं। ये बोल रहे हैं कि उपनिषद जो है इसी में ज्ञान है, विज्ञान है, बड़ा देश विदेश के लोग जो है इसका वो कर दिए, तारीफ कर दिए हैं। अच्छा, इसमें अब क्या लिख रहा है योनि के पार्श्व भाग में जो दो कठोर मांस खंड हैं, लो भाई साहब, ये तो लग रहा है कि पूरा कामसूत्र पढ़ा रहे हैं, ये उपनिषद है, हैं? ये तो बोलने में भी शर्म आ रही है। बोल रहा है योनि के पार्श्व भाग में जो दो कठोर मांसखंड हैं उनको मुस्क कहते हैं। लीजिए भाई साहब, वाजपेय यज्ञ करने से यजमान को जितना पुण्य लोक प्राप्त होता है उतना ही उसे भी प्राप्त होता है। भाई साहब देख लीजिए, देख लीजिए ये क्या क्या लिख रहे हैं। ये ये उपनिषद का ज्ञान है, हैं? ये सब बच्चों को, ये सब बच्चों को, अबोध बच्चों को बैठ के उपनिषद बगल में पढ़ाते हैं ये सब, हैं? इसी की तारीफ करते रहते हैं। आप जाते हैं इनके यहाँ, पहुंच जाते हैं बाल बीवी बच्चों को लेकर, ये सब बोलते हैं उपनिषद बड़ी अच्छी चीज़ है जी, बस एक बार खोल के दिखा दीजिए कभी, यही यही सब अच्छी चीज़ है, हैं? अभी आगे देखिए क्या लिखता है। वाजपेय यज्ञ करने से यजमान को जितना पुण्य लोक प्राप्त होता है, मतलब वाजपेय यज्ञ से जितना पुण्य लोक होता है उतना इनको बता रहा है कि जो योनि है और हाँ, जो उतना ही जो योनि से प्राप्त होता है, जो इस प्रकार जानकर मैथुन का आचरण करता है वह इन स्त्रियों के पुण्य को अवरुद्ध कर लेता है, और जो इसे नहीं जानता वह यदि मैथुन करता है तो स्त्रियां ही उसके पुण्य को अवरुद्ध कर लेती हैं। लीजिए, कर दिया ना यहाँ पे गोलमाल, है? मतलब अगर आप ये जानते हैं कि योनि जो है वह वेदी है, उसके अगल बगल के जो बाल हैं वो कुशा है, योनि के मध्य भाग में प्रज्वलित अग्नि है, आ योनि के जो दोनों तरफ जो दो कठोर मांस खंड है, ये सब आप अगर आप जानते हैं तो आपको पुण्य मिलेगा। अगर आप ये बात नहीं जानते हैं तो फिर जो स्त्री है उसको पुण्य मिल जाएगा। अबे क्या है ये? ये उपनिषद है ये। चलिए आगे देखते हैं, कुछ और आप लोगों को दिखा ही देता हूँ आज इन लोगों की मैं पूरी कहानी। अब ये देखिए ये आगे क्या लिखता है यहाँ पे, टिप्पणी जो है, यहाँ यह उल्लेखनीय है कि अद्वैत आश्रम से बृहदारण्यक उपनिषद के शंकर भाष्य का जो अंग्रेजी अनुवाद छपा है। देखिए अद्वैत आश्रम आप समझ ही रहे हैं, अद्वैत शंकराचार्य का था, तो वहां से बृहदारण्यक उपनिषद का जो शंकर भाष्य का जो अंग्रेजी अनुवाद छपा, देखिए ध्यान से सुनिएगा इस बात को, उसमें पूर्वोद्धृत दूसरे अनुच्छेद, मतलब अध्याय सिक्स का जो फोर्थ फोर्थ जो सर्ग है उसका जो थ्री जो श्लोक है का, और उसकी परवर्ती दो और अनुच्छेदों, मतलब उसके आगे जो है फोर और फाइव जो श्लोक है का भी अनुवाद छोड़ दिया गया है। समझे, नहीं अनुवाद किए हैं ये लोग, अंग्रेजी अंग्रेजी वाले में अंग्रेजी अनुवाद छोड़ दिया गया है। इन पर शंकर के भाष्य का भी अनुवाद छोड़ दिया गया है, और जो शंकर भाष्य किया है उसका भी अनुवाद इन्होंने छोड़ दिया है।
यह तथ्य इस बात को पुनः रेखांकित करता है कि ये व ऐसे अन्य स्थूल एवं अश्लील स्थल दर्शन ग्रंथ के अनुरूप नहीं है। ये सोच के बेचारे अंग्रेजी में नहीं ट्रांसलेट किए हैं कि अगर ये सब पढ़ेगा कोई विदेशी तो कहेगा कि अभी ये तुम्हारे ऋषि मुनि थे आकि अश्लीलता के प्रखंड मूर्ति थे ये, इनकी पोल खुल जाती है। तो इन्होंने अंग्रेजी में इस बात को लिखा ही नहीं, इस बात को जो है मेंशन ही नहीं किया है, छोड़ दिए हैं उसको। तो साथियों ये बात आप लोगों को समझनी होगी कि जो लोग तारीफ कर रहे हैं उन लोगों को ये बात ही नहीं पता है कि इसमें इस इस तरह की भी बातें लिखी हुई हैं, वो अंग्रेजी में दिए ही नहीं है सब। ये बातें जो है यहाँ से पता चल रही हैं, ये समझना होगा आप लोगों को। चलिए और आगे मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। अब ये वाला आप श्लोक देख लीजिए बृहदारण्यक उपनिषद का, अध्याय सिक्स का ही है, फोर्थ सर्ग है, इसका नाइन श्लोक है। इसमें पुरुष अपनी जिस पत्नी के संबंध में ऐसी इच्छा करे, देखिए बहुपत्नी की बात आ रही है यहाँ पे, पुरुष अपनी जिस पत्नी की बात आ रहा है, पुरुष अपनी पत्नी नहीं, पुरुष अपनी जिस पत्नी, मतलब कि बहुत सारी पत्नियां रखते थे, इसकी बात हो रही है। ऐसी इच्छा करे कि वह मुझे हृदय से चाहे, उसकी योनि में अपनी जननेंद्रिय को स्थापित करके अपने मुख से मुख को मिलाकर, ये देखिए इस बात इस बात को समझिए, स्थापित करके और अपने मुख से उसके मुख को मिलाकर उसके उपास्थ भाग यानी योनि प्रदेश का स्पर्श करते हुए उस मंत्र का जप करे, हे वीर्य तुम मेरे प्रत्येक अंग में प्रकट होते हो, विशेषतः हृदय से नाड़ी द्वारा तुम्हारा प्रादुर्भाव होता है, तुम मेरे अंगों के रस हो। अतः जिस प्रकार विष लगाए हुए बाण से घायल हरिणी मूर्छित हो जाती है, उसी प्रकार तुम मेरी इस पत्नी को मेरे प्रति उन्मत्त बना दो, इसे मेरे अधीन कर दो। देखा आपने, उस पत्नी, जिस पत्नी, इस पत्नी, मतलब बहुत सारी पत्नियां हैं और जिस पत्नी को आपसे ज्यादा प्रेम करना है उसकी बात हो रही है। और क्या हो रहा है, उसकी योनि में अपनी जननेंद्रिय को स्थापित करके और फिर अपने मुख से उसके मुख को मिला के, इस तरह की बातें लिखी हैं इसमें। अब फिर आपको प्रार्थना करना है कि ये कर दो वो कर दो और फिर ये मेरे लिए उन्मत्त बना दो। भाई किसके लिए कर रहे हो तुम, क्या नौटंकी चल रही है? तो ये जितने भी ये ब्रह्मचारी बन के जंगल में जाके बैठे रहते थे ना, वो सब ये आपको ज्ञान दिए हुए हैं, इस तरह की बातें कर रहे हैं ये, हैं? जिन लोगों ने खुद ये सब चीजें नहीं की उनसे आप सीखने जाएंगे ये, हैं? ये ये सब लिखने वाली होती है, ये सब धर्म ग्रंथ में ये सब ये इस तरह की बातें पढ़ाई जाती हैं। अरे उनको तुम सिखाते कुछ सील की बातें सिखा देते, कुछ अच्छाई की बातें सिखा देते, तो उनको यही सब सिखा रहे हो बैठा के वहां पे, तुमसे सीखेंगे ये सब, हैं? अच्छा जी, आगे देखिए। अब यहाँ पे जो है शंकर भाष्य की बात आई है कि यहाँ पे अर्थ प्रजनेन्द्रियम जो है, अर्थ का अर्थ जननेन्द्रिय है। चलिए इसमें आगे देखते हैं बृहदारण्यक उपनिषद का। तो इसमें इसका अनुवाद करते हुए लिखते हैं, अपनी जिस पत्नी के विषय में ऐ-, ऐसी इच्छा हुई, शंकर भाष्य क्या है, हो वह गर्भ धारण न करे तो उसकी योनि में अपनी जनेन्द्रिय को स्थापित करके उसके मुख से अपना मुख मिलाकर अभिप्रामण कर्म करके अपपाचन क्रिया करे। ये, ये ध्यान से समझिएगा ये क्या कह रहा है। कह रहा है मतलब भाष्य इसने बदला है शंकर ने। अब बदल के क्या लिखा है कि जिस पत्नी के विषय में ऐसी इच्छा हो, अब वह गर्भधारण न करे, मतलब अगर कोई गर्भधारण नहीं कर रही है, उससे आपको क्या करना है, उसकी योनि में अपनी जनेन्द्रिय स्थापित करना है, उसके मुख से अपना मुख मिलाकर अभिप्रणन कर्म करके अप-, अपानन क्रिया करना है। मतलब ये देखिए, पुरुष अपनी शिशेंद्रिय द्वारा मतलब पेनिस द्वारा स्त्री की योनि में जो वायु प्रविष्ट करता है उसे अभिप्राणन कर्म कहते हैं, और वह जो अपनी शिशेंद्रिय को बाहर निकालते हुए उस वायु को भी बाहर निकाल देता है, उस क्रिया को अपानन कहते हैं। और कहें इंद्रिय स्वरूप वीर्य के द्वारा मैं तेरे रेतस वीर्य को ग्रहण करता हूँ। ऐसा करने पर वह ऋतुहीन ही हो जाती है, गर्भिणी नहीं होती। तो ये देखिए, इसको वीर्य को जो है वायु वायु कह रहा है कि जो भीतर ही अपनी वीर्य छोड़ देते हैं और बाहर निकाल लेते हैं, जो बाहर निकाल लेते हैं उसी को अपानन कहते हैं। तो और कहे इंद्रिय स्वरूप वीर्य के द्वारा मैं तेरे रेतस को ग्रहण करता हूँ। अब इसको ये भी नहीं पता है कि स्त्रियों को जो अंडराणु होते हैं उनको वीर्य नहीं कहा जाता है, रेतस बोल रहा है, अब ब्रैकेट में वीर्य लिखा हुआ है। ये, ये इन लोगों को शब्दावली तक की ज्ञान नहीं थी, ये पूरी दुनिया को उपनिषद का ज्ञान बांट रहे हैं। आगे जो है बृहदारण्यक उपनिषद में ये देखिए, ये सब कितनी गंदी गंदी बातें लिखी हुई है। मैं तो, मैं तो पढ़ने में मुझे क्या बताऊं अब, लेकिन बताना तो पड़ेगा पब्लिक को। तो अब बृहदारण्यक उपनिषद में ये अध्याय सिक्स है, इसमें क्या लिखा है कि पुरुष को अपनी जिस पत्नी के संबंध में ऐसी इच्छा हो कि यह गर्भधारण करे वह उसकी योनि में अपनी जनेन्द्रिय स्थापित करके उसके मुख से मुख मिलाकर पहले अपानन क्रिया करके पश्चात अभिप्राणन कर्म करें। मतलब पहले आप जो है वीर्य बाहर निकाल दीजिए और उसके बाद से फिर अभिप्राणन कीजिए, फिर बाद में डालना है। और कहे मैं इंद्रिय रूप वीर्य के द्वारा तेरे रेतस का आधान करता हूँ, ऐसा करने से वो गर्भवती हो जाती है। लो भाई साहब, ये तो बिल्कुल अनसाइंटिफिक चीज है। वीर्य जो है पहली बार जो निकलता है वो ज़्यादा गाढ़ा होता है और ज़्यादा जो है फर्टाइल होता है, बाद में कम निकलता है। ये बेवकूफ़ मूर्ख जो है पता नहीं क्या-क्या पढ़ा रहे हैं। इसमें देखिए ये क्या लिखते हैं, इन तीनों अनुच्छेदों का अद्वैत आश्रम से प्रकाशित बृहदारण्यक उपनिषद के शंकर भाष्य के अंग्रेजी अनुवाद में अर्थ नहीं किए गए हैं। इन पर शंकर के भाष्य का भी अंग्रेजी में अनुवाद नहीं किया गया है। यह तथ्य तथाकथित संतति विज्ञान के ढोल की पोल नहीं खोलता तो और क्या है। मतलब कुल मिला के कुछ लोगों ने प्रचार कर रखा है कि इसमें ना संतान उत्पन्न करने का विज्ञान है, और इनको इतनी शर्म आई ये सब बात लिखने में कि इन्होंने अंग्रेजी वाले से गायब कर दिया। अगर बाहर के सब पढ़े होते ना, शापनहावर जो बोलते हैं कि शापनहावर ने बड़ी तारीफ कर दी जी, तो उसने ये कर दिया जी, तो कार्ल सेगन ने तो ये नाम तो वो नाम, पढ़ लेते ना कि बेटा तुम लोग का ये संतति विज्ञान है, ऐसी तुम्हारी उल्टे धर के पोल खोल देते। इन लोगों ने बहुत सारे श्लोक गायब कर दिए हैं जो विदेशी इंग्लिश में जो ट्रांसलेट होते हैं। अच्छा जी, और मैं आप लोगों को दिखाता हूँ इनकी अश्लीलता। अब यहाँ पे देखिए, इन व पहले उद्धृत और अनुद्धृत दिए जा चुके ऐसे अन्य अवतरणों में टिप्पणी करते हुए देवदत्त शास्त्री ने अपनी पुस्तक उपनिषद चिंतन में लिखा है। अब देवदत्त शास्त्री एक हैं, उन्होंने उपनिषद पर चिंतन करते हुए कुछ बातें लिखी हैं, उसको सुन लीजिए। ये 1955 ईस्वी की है, 122, 121 और 123 पेज पर इन्होंने इस बात को लिखा है। क्या लिखा है सुनिए। इनके अतिरिक्त और भी ऐसे वर्णन हैं जो अश्लील, अशिष्ट और काम वासना को भड़काने वाले हैं। बृहदारण्यक, ये अध्याय सिक्स का टू सर्ग थर्टीन श्लोक और छांदोग्य उपनिषद का फिफ्थ चैप्टर एट्थ सर्ग का वन और टू श्लोक में जो कुछ लिखा है उसका भावार्थ लिखने में लज्जा, घृणा और संकोच हो रहा है। बृहदारण्यक उपनिषद का ऋषि बेहद कामी जान पड़ता है। उसने तो स्त्री संभोग के आनंद को ब्रह्मानंद के तुल्य माना है। इतना ही नहीं बल्कि तस्मिन स्वप्ने रत्वा चरित्वा अर्थात सुसुप्ति बेहोशी की हालत में मनुष्य आनंद प्राप्त करता है, लिखता है। उपयुक्त ढंग से अनेक प्रमाण ऐसे हैं जो ब्रह्म विद्या को कलंकित करने वाले हैं। खेद है कि भाष्यकारों, टीकाकारों तथा उपनिषदों के आलोचकों ने अब तक ऐसे विचारों पर पर्दा डालने की ही कोशिश की है। ये बात लिखा है उपनिषद चिंतन में देवदत्त शास्त्री ने। समझा दोस्तों आपने?
ये इन्होंने चिंतन करके ये बात कह दिया कि बृहदारण्यक उपनिषद जिसने भी लिखा है वो बेहद ही कामी है, और इतना ज़्यादा कामी है, इस तरह की जितनी भी बातें लिखी है उसको उन्हें लिखने में लज्जा, घृणा और संकोच हो रहा है। ये लिखते हैं कि आज तक जितने भी उपनिषद के भाष्यकार, टीकाकार रहे हैं या आलोचक रहे हैं, उन लोगों ने इस पर पर्दा डाला है, लोगों के सामने नहीं लाए हैं। अब आप समझ गए होंगे कि जब इतनी कामुकता भरी बातें लिखी हैं इन सब उपनिषदों में, तो क्यों ये सारे बाबे ढाबे जो हैं उपनिषद का नाम जपते रहते हैं, क्योंकि ये सारे के सारे वही हैं। इनके मुंह से एक शब्द नहीं निकलेगा कि नहीं ये कामुक किताबें हैं, ये फर्जी किताबें हैं, बेकार किताबें हैं, इनके हमारे सोसाइटी को, समाज की जरूरत नहीं है। अगर ये एक बात कह देंगे तो उनके पास तो फिर कोई स्त्री जाएगी ही नहीं। इनको तो स्त्रियों को बुलाना है, इनको तो लोगों को बुलाना है और बताना है कि भैया उपनिषद तो बड़ा ज्ञान विज्ञान का किताब है। चलिए आगे मैं आप लोगों को और अभी दिखाता हूँ। इनका काला चिट्ठा बहुत है, कमी नहीं है। उपनिषद पे तो मैं पूरी की पूरी स्ट्रीम कर सकता हूँ, दस दस बीस बीस स्ट्रीम कर सकता हूँ। पूरा इनका कलेक्शन है मेरे पास, मटेरियल ही मटेरियल भरे पड़े हैं। अब ये बृहदारण्यक उपनिषद जो है इसका फोर्टीन जो है श्लोक सिक्स चैप्टर का जो फोर्थ अनुच्छेद है इसका, ये देखिए, जो पुरुष चाहता हो कि मेरा पुत्र शुक्ल वर्ण का हो, ये देखिए इनका संतति विज्ञान समझ लीजिए। ये आप लोग सोचते हैं ना कि कोई गोरा और काला कैसे पैदा हो जाता है, यह ऋषि मुनि इतने ज्यादा प्रवीण थे कि भाई साहब ये कौन सा बच्चा गोरा होगा, कौन सा बच्चा काला होगा, इनको ये ज्ञान था। मतलब जो ये बताते हैं ना आयुर्वेदिक नुस्खा, नुस्खा वो इन लोगों के पास था, उपनिषदाचार्यों के पास। देखिए अभी ज्ञान दे रहे हैं। शुक्ल मतलब समझते हैं जो गोरा हो, कृष्ण मतलब काला हो। तो ये देखिए शुक्ल, ये बताते हैं ना कि हमारे तो बच्चे बड़े गोरे होते हैं जी, ब्राह्मणों के बच्चे बड़े गोरे होते हैं, तो कैसे तुमने पैदा कर लिया गोरा, कोई तो काला होता है। नहीं जी हमारे पास ना नुस्खा है, इनका नुस्खा सुनिए कैसे गोरे बच्चा पैदा करते हैं। बड़ा ये उपनिषद में लिखा है ये, जो पुरुष चाहता हो कि मेरा पुत्र शुक्ल वर्ण का हो, एक वेद का अध्ययन करे। सुन लिया, अगर आपको गोरा बच्चा पैदा करना है, ये ब्राह्मणों के नुस्खे हैं, कैसे इन्होंने गोरा बच्चे पैदा करते हैं ये। तो एक वेद का अध्ययन करें और पूरे सौ वर्षों की आयु प्राप्त करें। मतलब एक आपको तो एक वेद का भी अध्ययन करना है और पूरा सौ साल की आयु प्राप्त करना है। उसे चाहिए कि पति पत्नी दूध और चावल को पकाकर खीर बना ले। सुन लीजिए नुस्खा, सुन लीजिए इनका। गोरा बच्चा पैदा करना है तो पति पत्नी दूध ले आइए, चावल पकाइए दूध में, उसमें घी मिलाकर खाइए। खीर होता है ना, क्या होता है? दूध चावल, दूध में जब चावल पकाते हैं तो खीर ही बोलते हैं ना। अब बोल रहा है उसमें घी मिलाकर खाएं। इसमें से वे उपयुक्त योग्यता वाले पुत्र को उत्पन्न करने में समर्थ होते हैं। कौन से उपयुक्त, कौन से उपयुक्त योग्यता? तो ये शुरू में लिखे हैं कि मेरा पुत्र अगर शुक्ल वर्ण का हो, इसके लिए जरूरी है क्या क्या? एक वेद पढ़ना है और पति पत्नी को दूध और चावल खीर पका के घी मिला के। अब बताइए, अफ्रीका में जो बच्चे हैं अफ्रीका में, उनको अगर ये आप नुस्खा दीजिए, भैया एक वेद तू पढ़ ले और तुझको जो है खीर में पका के हम दे रहे हैं, दूध चावल पका के दे रहे हैं घी मिला के, उके गोरा बच्चा पैदा हो जाएगा। तो ये इतने ढपोरे थे, कोई ज्ञान विज्ञान नहीं है, सड़क छाप झोला छाप ये गंवार थे, जो मन में आया वो बकते थे। और आज का अगर कोई बंदा जो है पढ़े लिखे जो बोलते हैं कि भैया हम तो बड़े आईआईएम से पढ़े हैं जी, आईआईटी से पढ़े हैं जी, एनआईटी से पढ़े हैं जी, अरे सेंट्रल यूनिवर्सिटी से पढ़े हैं जी, आईएएस हैं, पीसीएस हैं, किसके पास जा रहे हैं? राम रहीम, आशाराम, आचार्य प्रशांत के पास जा रहे हैं। और वो बोल रहा है कि नहीं जी उपनिषद में तो बड़ा ज्ञान विज्ञान है। ये ज्ञान विज्ञान है, हैं? दो टके का ये सड़क छाप घरेलू नुस्खा भी नहीं है ये। तो ये आप यहाँ पे देख रहे हैं कि इस तरह की ढपोरी बातें लिखी हुई हैं। यहाँ शुक्ल वर्ण के पुत्र के लिए शुक्ल वर्ण के दूध और शुक्ल वर्ण के चावलों की खीर की बात कही गई है। क्या सफेद खीर खाकर अफ्रीका के लोगों के बच्चे शुक्ल वर्ण के पैदा होने शुरू हो जाएंगे? क्या इस तरह गर्भस्थ शिशु का वर्ण रंग बदल जाएगा? यह तो निरी तुक्केबाजी है, विज्ञान वाली इसमें कोई बात नहीं है। ये सब दिखा के ये बताते हैं कि उपनिषद में जो है संतनि संतति विज्ञान है। जब मैंने साइंस जर्नी पे बनाया था तो मैंने देखा था कमेंट में बहुत सारे ऐसे ढपोरे आए जो लिख रहे थे कि अरे अब क्या संतति विज्ञान बताने में भी दिक्कत है क्या? ऋषियों ने संतान उत्पन्न करने का विज्ञान बता रखा है, तुम लोग क्या जानो उपनिषद, उपनिषद में क्या है, अरे तुम लोग को पढ़ने नहीं आता, समझने नहीं आता। अब देख लीजिए यहाँ पे, अगर यहाँ पे कोई मौजूद है, यहाँ पे कोई बंदा जो मौजूद है जिसको उपनिषद में ज्ञान विज्ञान दिखता है, उसको पकड़ के लाइए ना उसको। अच्छा क्या नाम है उसका? आचार्य प्रशांत। मैं तो बोल रहा हूँ उससे कब से कि भैया एक बार डिबेट कर लो हमसे, आ जाओ, कहोगे तो थर्ड पार्टी पे भी चले चलूंगा किसी थर्ड जगह पे डिबेट करने के लिए। वो बंदा सुन ही नहीं रहा है, रिस्पॉन्ड ही नहीं कर रहा है। ऐसे लग रहा है कि उसकी पोल खुल जाएगी। जो उपनिषद की वो गाथा गाते फिर रहा है ना कि उपनिषद में बड़ा ज्ञान विज्ञान है, वो दिखाते हैं उससे ना, यहाँ पे पूछते हैं उससे कि भाई इसमें कौन सा विज्ञान है, तू के तेरे माता पिता क्या खीर खा के पैदा किए थे क्या तुझे, गोरा पैदा हो गया? पूछते ना उससे हम। दूसरे पर बोल देते हैं कि अफ्रीका में बच्चे पैदा करने हैं भाई, अफ्रीकनों को थोड़ा खिला के चेक कर दे, एक्सपेरिमेंट करके, वहीं चेक हो जाएगा तुम्हारा उपनिषद सही है या फिर गलत है, चेक करना पड़ेगा ना।
तो जब गलत हो जाएगा, एक्सपेरिमेंट में गलत हो जाएगा, तो उसे भी कहना पड़ेगा कि गलत है। अब सवाल तो ये है कि उसके सामने सवाल उठाएगा कौन? सवाल उठाने के लिए तो उसका सामने आना जरूरी है, लेकिन वो तो सामने आएगा नहीं, डिबेट करने नहीं आएगा वो। अरे हम बोल रहे हैं कि आने की भी जरूरत नहीं है, लाइव में डिबेट कर लो, वहीं लाइव घर बैठे डिबेट कर लो। आजकल तो कोरोना में बैठे बैठे पता नहीं लोग कहाँ कहाँ से कहाँ ऑनलाइन ही बात कर ले रहे हैं, तो भी बंदा वो सुन नहीं पा रहा है। वो थोड़ा उसके कमेंट में डालिए, बुलाइए कि कभी rationalworld में आके डिबेट करे, हम देखते हैं उसके उपनिषद का ज्ञान देखते हैं प्रशांत का कि कितना उसके उपनिषद में ज्ञान विज्ञान है। आप लोगों को भी मौका मिल जाएगा, क्या सच्चाई है उपनिषद की वो भी सामने आ जाएगी। चलिए थोड़ा सा और इन लोगों का विज्ञान देखते हैं, उपनिषदी विज्ञान तो जानना बहुत जरूरी है। अब यहाँ पे देखिए कि बृहदारण्यक उपनिषद क्या कह रहा है कि जो चाहे कि मेरा पुत्र कपिल या पिंगल वर्ण का हो, पिंगल समझ रहे हैं, पीला, दो वेदों का अध्ययन करें। आप समझ जाइए, जो गोरा होता है वो एक वेद का अध्ययन किया होता है उसके पिताजी, उसकी माताजी या पिताजी खीर खाए होते हैं, खीर खा के पैदा किए होते हैं उसे, चावल में पका के घी भी मिला के। अच्छा, तभी जो है बाबा साहब ने उस किताब, अपनी किताब जो है उनका एनहिलेशन ऑफ कास्ट में लिखा है कि एक जो है अछूत दलित समाज का जो व्यक्ति है वो धार्मिक बन गया, गया यात्रा उतरा करके आया, और यात्रा करके आया तो सोचा कि अपने जो उसके अब मोहल्ले के लोग हैं, उसके जो रिश्तेदार हैं, उनको एक खीर की बनी हुई रोटियां और नहीं घी की बनी हुई रोटियां और पकवान खिला दूं। तो खिलाया तो जो बगल के गांव के जो अपने को तथाकथित सवर्ण कहते थे, लाठी डंडा लेकर पहुंच गए, सारा खाना तबाह कर दिए, लोगों को मार के डंडे से मार के बेहाल कर दिए, खाना बर्बाद कर दिए, लोग भूखे पेट रह गए। अब घी में नहीं खाना है, तुम लोग घी में खाओगे गोरा पैदा हो जाओगे भाई साहब। अब मामला समझिए, उपनिषदों में ये बात लिखी हुई है कि घी मिला दोगे खीर में या खा लोगे तो गोरा बच्चा पैदा हो जाएगा, तो इसलिए घी नहीं खाने देते थे ये लोगों को। कह रहे तुम लोगों को गोरा नहीं होना है, घी खा लोगे तो तुम गोरा हो जाओगे। अब शायद इनको ये बात पता थी कि भैया कहीं डीएनए चेक करने की बात ना आ जाए, इसीलिए इस तरह की नौटंकी डाल दी है कि हम क्यों गोरे हैं। लोगों को बता देंगे कि भैया तुम लोग जो है मूल निवासी क्यों हो, हम विदेशी तो कहीं नहीं है। इसको छुपाने के लिए इन लोगों ने हो सकता है कि इस तरह का काम कर दिया होगा, घी खाने से गोरा पैदा होता हो और एक वेद पढ़ने से। अब यहाँ देखिए पिंगल पीला वर्ण कैसे होता, लिख रहा है कि दो वेदों का अध्ययन करें और पूरे सौ वर्षों तक जीवित रहे, वह और उसकी पत्नी दही के साथ भात पकाकर उसमें घी मिलाकर खाए। देखिए यहाँ भी घी लेकर आया चावल के साथ। अब देखिए क्या जोड़ा इसमें, दही जोड़ दिया।
दो वेद हो गया प्लस दही भी हो गया। अब भात पकाकर, भात पका के तो खाना ही खाना है, दही जोड़ दिया, दूध की जगह क्या जोड़ दिया, दही जोड़ दिया, और क्या बोल दिया, अब घी मिला दिया, तो उससे वे पुत्र को जन्म देने में समर्थ होंगे। कैसे पुत्र? तो पिंगल वर्ण का, जो पीला कलर का हो। पिंगल मतलब जो गोरा होता है ना, एकदम गोरा पीला टाइप का, उस तरह का, दो वेद पढ़े हुए, जो दुबे दुबे बोलते हैं ना, दुबे। चलिए आगे देखते हैं इसमें। अब बृहदारण्यक उपनिषद जो है ये क्या कह रहा है, अध्याय सिक्स है, फोर्थ सर्ग है, सिक्सटीन श्लोक है। जो चाहे कि मेरा पुत्र श्याम वर्ण व अरुण नयन हो, लीजिए भाई साहब श्याम वर्ण भी पैदा, सांवले सलोने बच्चे भी पैदा पैदा करने का नुस्खा ले आए ये। देख लीजिए भाई साहब, ये देख लीजिए, श्याम वर्ण सा, सांवले पैदा करना है। क्या करना है अब? तीन वेदों का अध्ययन करना है। कमाल की बात है, श्यामले बच्चे पैदा करने के लिए तीन वेद का अध्ययन करना है। और ये देखिए, तथा पूरे सौ वर्षों तक जीवित रहे और उसकी पत्नी जल में चावल पकाकर भात तैयार कर ले। भात तो खूब खाना है भाई साहब, और उसमें घी मिलाकर खाए। देखिए ये भी घी मिला के खा रहा है। अब घी की कहानी समझिए, ये बाकी के ये शूद्रों अंत्यजों को क्यों नहीं खाने देते थे घी? घी इन्हीं को खाना है, बच्चे पैदा करना है ना अपने मन हिसाब से। घी तो इनका बड़ा सारा, इनको तो केमिकल कुछ पता था नहीं, घी ही पता था। तो ये बोल रहे हैं कि उसमें घी मिलाकर खाए, इससे उक्त युक्ता को क्या उक्ता होगी? तो श्याम वर्ण का अरुण नयन का और तीन वेदों का अध्ययन करने वाला लौंडा पैदा हो जाएगा, योग्यता वाले पुत्र को जन्म देने में समर्थ हो जाएंगे। अब तीन बच्चे तो आप समझ रहे होंगे ना, अब तीन वेदों का अध्ययन करने वाला तो त्रिवेदी कहलाता था, त्रिपाठी कहलाता था। कहीं ऐसी ही तो बात नहीं चल रही है यहाँ पे। ये तीन वेदों का अध्ययन करने वाला इस तरह से बच्चे पैदा करते हैं, श्याम वर्ण अरुण नयन, भात पका के खाएंगे, घी मिला के खा लेंगे। इन सब चीज में एक चीज कॉमन है कि आपको भात खाना ही खाना है पका के, और घी जरूर मिलाना है, कहीं पे दूध तो कहीं पे दही, और साथ में एक एक वेद बढ़ते जा रहा है। अब जो है इसमें बेटी भी पैदा करने की बात हुई है, तो सुन लीजिए उपनिषद जो है बृहदारण्यक उपनिषद अध्याय छः का सेवेंटीन, इसमें क्या लिखता है? जो चाहता है कि मेरी पुत्री विदुषी हो, मतलब पुत्री पैदा होने की नहीं बात हो रही है, पुत्री विदुषी हो, चतुर हो, चालाक हो, उसकी बात हो रही है। अच्छा, चतुर चालाक का मतलब कतई मत समझ लीजिएगा कि पढ़ने लिखने की बात कर रहा है। किसी को डाउट हो तो आगे दूर कर दूंगा अभी, ये मत सोच लीजिएगा कि अरे रे हमारे यहाँ तो महिलाएं भी पढ़ती लिखती थी, देखिए इसमें इसकी बात हो रही है, नहीं उसकी नहीं बात हो रही है, ये कुछ और बात हो रही है, वो बता देता हूँ अभी, पहले इसको देख लीजिए।
तो मेरी पुत्री विदुषी हो और पूरे सौ वर्षों की आयु पाए और वह उसकी पत्नी तिल और चावल की खिचड़ी पकाकर उसमें घी मिलाकर खाए, उससे वे उक्त योग्यता वाली कन्या को जन्म देने में समर्थ होगी। क्या करना है जी? चावल तो जरूर खाना है। अब क्या करना है? तिल मिला लेना है, ठीक है ना। तो तिल देखिए, यहाँ से दूध दही की बात हटा दी, घी है अभी भी, ये बात याद रखिएगा, घी इन लोगों ने कभी नहीं छोड़ा, घी हमेशा इनको खाना है। पूरी दुनिया को घी से रोक दिया, खुद घी खाएंगे जरूर, बस दूध दही अब आ गए तिल पे। अगर लड़की पैदा करनी हो, विदुषी लड़की पैदा करनी, तो ये इस तरह से करेंगे। अच्छा, यहाँ विदुषी का क्या मतलब है उसकी भी कलई खुल जाती है, वो भी बता देता हूँ क्या मतलब है उसका, आपको पता चल जाएगा। शंकर भाष्य ने किया है, क्या लिखता है देखिए, क्या लिखते हैं कि इस अनुच्छेद में पुत्री के पंडिता मतलब विदुषी होने की बात कही गई है। इससे लगता है कि तब पुत्रियां लड़कियां विदुषी भी होती होंगी, परंतु इस स्थल पर जो प्राचीनतम भाष्य उपलब्ध होता है उसमें जो कुछ कहा गया है वह हमारी सारी आशाओं पर तुषारपात कर देता है। शंकराचार्य ने अपने भाष्य में लिखा है। तुषारपात मतलब समझ रहे हैं ना कि आप जो सोच रहे हैं ना कि उसकी विदुषी पंडिता होने की बात कही गई एजुकेशन की, नहीं, उसका मतलब ही नहीं है, वो बिल्कुल गलत है, वो है ही नहीं उसका मतलब। यहाँ पे इसका मतलब है कि गृह शास्त्र, घर गृहस्थी के कामों में निपुण होना ही पुत्री का पांडित्य है। उसका विदुषी होना है क्योंकि उसे वेद पढ़ने का अधिकार नहीं है। ये देख लीजिए, गृहतंत्रम विषयमेव वेदय निधिकारतंग, समझ गए, वेद पढ़ने का अधिकार नहीं है महिला को, कहाँ से पांडित्य बनेगी। तो ये आपको समझना होगा कि कहीं भी अगर ये लोग ये बात कहते हैं कि भैया हमारे यहाँ महिलाओं के पढ़ने की बात की गई है, विदुषी होने के, सब झूठ बोलते हैं, धर के झूठ बोलते हैं, धूर्त होते हैं। इनकी हर किताब में ये बात लिखी है कि स्त्री को तो वेद पढ़ने का अधिकार ही नहीं है। अब वहां पे वो था ना, ये चेरी पिकिंग करके हर जगह सोशल मीडिया में दिखा देंगे, नहीं जी हमारे यहाँ तो विदुषी होने की बात कही गई है, लेकिन ये वाला नहीं दिखाएंगे इसके बाद कि भैया इस पर शंकर ने क्या इसकी भाष्य करके क्या बताया है कि यहाँ पे पांडित्य का मतलब क्या है, ये नहीं बताएंगे आपको, ये मैं बताता हूँ। तो यहाँ पे साफ साफ कह रहा है कि पांडित्य का मतलब जो घर गृहस्थी का काम करे, नौकरानी की तरह काम करे, उसमें निपुण हो, वही पुत्री का पांडित्य है। विदुषी होना उसका यही है, उसको वेद पढ़ने का कतई अधिकार नहीं है। तो उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को आज आ, मैंने काफ़ी एक घंटा तो आई थिंक हो ही गया होगा।